Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं टॉप ज्योग्राफी क्यूज। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आपको बता दें कि मैं हूं सुमित और आप देख रहे हैं स्टडी विद सुमित। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी की अगर बात करें विश्व में तो वो कौन सी है? माउंट एवरेस्ट, ठीक है। उसके बारे में पूछा जा रहा है कि किस देश में स्थित है। तो जो माउंट एवरेस्ट है वो किस देश में स्थित है, तो इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा? नेपाल, ठीक है। जो भारत का पड़ोसी देश नेपाल है वहीं पे माउंट एवरेस्ट की चोटी स्थित है। माउंट एवरेस्ट के से रिलेटेड अगर चीज़ हम बात डिस्कस करें तो माउंट एवरेस्ट की अगर इसकी ऊंचाई, ठीक है, ये सबसे ऊंची चोटी, तो इसका ऊंचाई भी हमें पता होना चाहिए। तो इसका ऊंचाई कितना है? 8848 मीटर। इसकी ऊंचाई कितना है? 8848 मीटर है, ठीक है। और ये कहाँ पे स्थित है? तो नेपाल में स्थित है। अगला सवाल दिया गया कि हिमालय किस प्रकार के पवन का उदाहरण है, ठीक है। तो यहाँ पे हिमालय दिया गया, ठीक है। हिमालय के बारे में पूछा जा रहा है कि ये किस प्रकार के पवन का उदाहरण है, यानी कि पवन का उदाहरण पूछा जा रहा है। तो इसका सही उत्तर अगर हम देखें तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा? तो नवीन वलित पर्वत या मौजदार पर्वत, ठीक है। नवीन वलित पर्वत, ठीक है, नवीन वलित पर्वत या फिर मौजदार पर्वत, ठीक है। यहाँ पे पवन नहीं होगा, यहाँ पे पर्वत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ मिस्टेक हुआ है, तो मिस्टेक ये हुआ है कि यहाँ पे पवन लिख दिया गया, यहाँ पे पर्वत होना चाहिए, वो भी हम यही चीज़ हम सोच रहे थे, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ पे इसको थोड़ा सा लिख लेते हैं पर्वत, ताकि ये सही हो जाए, क्योंकि सही चीज़ें हम लोग को पढ़ना चाहिए, गलत चीज़ अगर वहाँ पे दिया गया है तो सुधार करना मेरा काम है, ठीक है। सुधार करना मेरा काम है कि आपको सुधार करके सही चीज़ें बताया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मिसटाइप हो गया, यहाँ पे पर्वत लिखना चाहिए लेकिन पवन लिखा गया। तो पूछा जाए कि किस प्रकार के पर्वत है, ठीक है, पर्वत के बारे में पूछा जा रहा है। तो अगर हम इसके बात करें तो ये कौन सा पर्वत है? नवीन वलित पर्वत या फिर मौजदार पर्वत बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपको याद रखना है कि नवीन वलित पर्वत या फिर मौजदार पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अगला सवाल दिया गया कि भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है, ठीक है। अगर भारत के सबसे पहले बहु बहुउद्देशीय यानी कि मल्टीपर्पज़ जो परियोजना है, प्रोजेक्ट है, उसके बारे में पूछा जा रहा है तो वो कौन सा हो जाएगा? तो इसके बारे में पूछा गया तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दामोदर परियोजना। कौन सा? दामोदर परियोजना, ठीक है। दामोदर परियोजना जिसका स्थापना सन 1948 में हुआ था, ठीक है, सन 1948 में हुआ था। दामोदर यहाँ पे दिया गया तो दामोदर से हम आपको बता दें कि जो दामोदर नदी है, ठीक है, जो दामोदर नदी है उसको किस का शोक कहा जाता है? तो उसको बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है, ठीक है, बंगाल का शोक, ठीक है, बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है जो दामोदर नदी है, ठीक है, दामोदर नदी है, इसको हम लोग बंगाल के शोक के नाम से जानते हैं। तो ये भी चीज़ आपको नोट डाउन कर लेना है। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें एक्स्ट्रा हम लोग जानते हैं उसको डिस्कस भी करते चलेंगे ताकि आपको चीज़ें क्लियर होती चले।
अगला सवाल दिया गया कि भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है, ठीक है। भारत के बारे में पूछा जा रहा है कि जो भारत है उसकी सबसे चौड़ी नदी, ठीक है, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ब्रह्मपुत्र। जो ब्रह्मपुत्र नदी है, नाम तो आपने सुना ही होगा, तो जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो क्या है, भारत की सबसे चौड़ी नदी है, ठीक है। सबसे चौड़ी नदी कौन सी हो जाएगी, तो ब्रह्मपुत्र होती जाएगी। और सबसे लंबी पूछा जाए, अगर आपसे सबसे लंबी नदी के बारे में जिक्र किया जाए तो वो कौन सा नदी हो जाएगा, ठीक है, भारत का, ठीक है, न कि विश्व का। तो भारत का कौन सा हो जाएगा, जल्दी से इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए अभी कि इस सबसे लंबी नदी भारत का कौन सा हो जाएगा। अगला सवाल दिया गया कि ग्रीष्म ऋतु में असम राज्य में चलने वाली तीव्र आर्द्र हवाएं क्या कहलाती है। तो जो ग्रीष्म ऋतु होती है, ठीक है, यानी कि ग्रीष्म किसको बोलते हैं, समर सीजन, गर्मी के दिनों में असम राज्य का नाम सुना होगा, तो वहाँ पे एक तरह की हवाएं चलती है जिसका नाम जो तीव्र आर्द्र हवाएं है तो वो क्या कहलाती है। तो इसका अगर उत्तर देखें तो सही उत्तर हो जाएगा नॉर्वेस्टर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, नॉर्वेस्टर, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्वेस्टर हो जाएगा। तो जो ग्रीष्म ऋतु में असम राज्य में चलने वाली जो तीव्र आर्द्र हवाएं होती है उस क्या कहलाती है, तो नॉर्वेस्टर कहलाती है। अगला सवाल दिया गया है कि भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का आगमन किस महीने में होता है। तो जो दक्षिण पश्चिम मानसून है उसके बारे में पूछा जा रहा है कि भारत में इसका आगमन कौन से महीने में होता है, ठीक है। महीने के बारे में पूछा जा रहा है कि भारत में किस महीने में इसका आगमन होता है। तो सही उत्तर हो जाएगा कि जून के प्रथम सप्ताह में, जो जून महीना होता है उसका जो फर्स्ट वीक होता है उसी में दक्षिण पश्चिम मानसून का आगमन होता है। तो भारत में जब भी पूछा जाए कि दक्षिण पश्चिम मानसून का आगमन कब होता है तो जून के प्रथम सप्ताह में आपको याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल दिया गया कि वृद्ध गंगा, ठीक है, वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण की गंगा, ठीक है, वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण की गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है। तो उस नदी के बारे में पूछा जा रहा है जिसे वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण की गंगा के नाम से जाना जाता है, तो उसका नाम सही क्या हो जाएगा, तो गोदावरी नदी, ठीक है। जो गोदावरी नदी उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो गोदावरी नदी है उसको वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण की गंगा दोनों नाम से जाना जाता है। तो ये दोनों नाम यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, आप इसे याद रखिएगा, ठीक है, कि वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण की गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है। अगले सवाल की बात करें तो अगला सवाल दिया गया कि भारत में पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है। तो जो पश्चिमी घाट है, ठीक है, वेस्टर्न घाट, ठीक है, तो उसके बारे में पूछा जा रहा है कि भारत में पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है। तो भारत की अगर हम बात करें तो भारत में जो पश्चिमी घाट है उसको सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से, तो सह्याद्री, ठीक है, तो सह्याद्री के नाम से जाना जाता है, उसको सह्याद्री बोला जाता है। तो भारत में पश्चिमी घाट के बारे में जब भी पूछा जाए तो उसको क्या बोला जाता है, सह्याद्री बोला जाता है, ठीक है। अगला सवाल दिया गया कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह किस नाम से प्रसिद्ध है। तो आपने अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में जरूर पढ़ा ही होगा या सुना होगा। तो उसके बारे में पूछा जा रहा है कि किस नाम से प्रसिद्ध है, वो प्रसिद्ध है किस नाम से, तो इसका सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा मरकत द्वीप, ठीक है, मरकत द्वीप के नाम से प्रसिद्ध है, या फिर एमराल्ड आइलैंड बोल सकते हैं, एमराल्ड आइलैंड के नाम से या फिर मरकत द्वीप के नाम से भी ये प्रसिद्ध है। कौन, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अगला दिया गया कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, सबसे बड़ी जनजाति, ठीक है, सबसे बड़ी जनजाति के बारे में पूछा जा रहा है कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति, ठीक है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गोंड जनजाति। जो गोंड जनजाति है, ठीक है, गोंड एक तरह की जनजाति है, ठीक है, उनके बारे में पूछा जा रहा है कि ये क्या है, इनके बारे में बताया जा रहा है कि ये सबसे बड़ी जनजाति है। तो भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी हो जाएगी? गोंड जनजाति हो जाएगी। तो ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल दिया गया कि अरावली पर्वतमाला की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? अरावली पर्वतमाला के बारे में आपने सुना होगा, ठीक है। तो जो अरावली पर्वतमाला है उसकी सबसे सर्वोच्च चोटी यानी कि सबसे ऊंचा जो चोटी है वो कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गुरु शिखर। क्या हो जाएगा? गुरु शिखर हो जाएगा, ठीक है। गुरु शिखर उसका नाम है, जिसके अगर ऊंचाई की बात करें तो एक हज़ार सात सौ बाईस मीटर ऊंचाई है। यह माउंट आबू में स्थित है। यह कहाँ पे स्थित है? तो यह माउंट आबू में, ठीक है। कहाँ पे स्थित है? तो यह माउंट आबू में स्थित है। तो जब भी पूछा जाएगा कि अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, नाम आपको कौन से याद रखना है? गुरु शिखर, जो कि एक हज़ार सात सौ बाईस मीटर ऊंची है और ये कहाँ पे स्थित है? तो माउंट आबू में स्थित है। बारह नंबर सवाल दिया गया कि माउंट एवरेस्ट को चीन में क्या कहा जाता है? तो जो माउंट एवरेस्ट हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ा था माउंट एवरेस्ट के बारे में अभी अभी, तो उसके बारे में पूछा जा रहा है कि जो चीन देश है, ठीक है, चाइना, तो वहाँ पे इसको किस नाम से जाना जाता है? तो इसका नाम सही हो जाएगा क्यो क्योमोलोंग, ठीक है, क्योमोलोंग के नाम से जाना जाता है। तो क्योमोलोंग के नाम से चाइना में माउंट एवरेस्ट को जाना जाता है, ठीक है। थर्टींथ नंबर क्वेश्चन दिया गया कि नर्मदा नदी सबसे अधिक किस राज्य में बहती है? तो जो नर्मदा नदी है इसका विस्तार पूछा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा किस राज्य में है, ठीक है, सबसे अधिक किस राज्य में बहती है। तो इसका सही उत्तर आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश, एमपी यानी कि मध्य प्रदेश, यानी कि यहाँ पे नर्मदा नदी सबसे अधिक बहती है, ठीक है। एमपी की अगर हम बात करें तो इसका राजधानी कहाँ पे? तो भोपाल, ठीक है, कहाँ पे? भोपाल में है। इसका राजधानी कहाँ पे? तो भोपाल में है। चौदह नंबर सवाल दिया गया कि भारत की सबसे अधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है, यानी कि सबसे ज़्यादा नगरीकृत राज्य के बारे में पूछा जा रहा है। किसके बारे में? तो सबसे अधिक नगरीकृत राज्य के बारे में पूछा जा रहा है कि वो कौन सा है, तो इसका सही उत्तर गोवा हो जाएगा, ठीक है। गोवा, गोवा की अगर हम बात करें तो ये एरिया वाइज क्षेत्रफल की, यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो सबसे छोटा राज्य हो जाएगा, ठीक है, सबसे छोटा राज्य हो जाएगा इसके दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से। यहीं पे हम आपसे सवाल पूछ ले कि अगर हम जनसंख्या की दृष्टि से बात करें, ठीक है, जनसंख्या की दृष्टि से, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा हो जाएगा, आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि कौन सा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दिया गया है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, यानी कि क्षेत्रफल वाइज अगर हम देखें एरिया वाइज तो भारत का वह राज्य कौन सा है जो सबसे बड़ा है, तो इसका सही उत्तर राजस्थान हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? राजस्थान, ठीक है। जो राजस्थान है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से हम बात करें तो ये हो जाएगा उत्तर प्रदेश, ठीक है, यूपी। यूपी जो कि इसके वाइज से है तो पॉपुलेशन, ठीक है, पॉपुलेशन वाइज यानी कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा हो जाएगा, तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है देश में सड़क मार्ग की कुल लंबाई कितनी है। अगर पूरे देश में सड़क जो मार्ग है इसकी कुल लंबाई की बात करें तो ये कितना है, तो बहुत ज़्यादा है, अड़तालीस दशमलव छः पाँच लाख, ठीक है, किलोमीटर। कितना है, तो अड़तालीस दशमलव छः पाँच लाख किलोमीटर, ठीक है। पॉइंट के बाद हमेशा जब भी हम डिजिट काउंट करते हैं तो पूरे नंबर को नहीं डिजिट को काउंट करते हैं, ये चीज़ आपको याद रखना है, ये बेसिक चीज़ है, आपको पता होना चाहिए।
अगला सवाल दिया गया कि भारत में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है। क्या पूछा जा रहा है कि भारत में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है, जो द्वीप हैं, ठीक है, उनके बारे में पूछा जा रहा है कि कुल संख्या कितनी है, तो इसका सही उत्तर दो सौ सैंतालीस हो जाएगा। भारत में द्वीपों की संख्या कितनी है तो दो सौ सैंतालीस है। अठारह नंबर क्वेश्चन दिया गया कि भागीरथी और अलकनंदा किसके बारे में दिया गया, भागीरथी और अलकनंदा का संगम कहाँ पर होता है, इनका संगम यानी कि इनका मिलान कहाँ पे होता है, ये चीज़ पूछा जा रहा है। तो इसका सही उत्तर देवप्रयाग हो जाएगा, ठीक है। जो देवप्रयाग है वहाँ पे भागीरथी और अलकनंदा, जो अलकनंदा है उनका संगम होता है, ठीक है। जो भागीरथी और अलकनंदा का संगम कहाँ पे होता है तो देवप्रयाग में होता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन दिया गया कि अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ कौन कौन सी है, तो जो नदियाँ अरब सागर में जाके मिलती हैं उनके बारे में पूछा जा रहा है। तो उनकी अगर हम बात करें तो सिंधु, नर्मदा और ताप्ती हो जाएंगे, ठीक है, सिंधु, नर्मदा और ताप्ती। आप इसको शॉर्ट में याद रखिएगा, ठीक है, I N T, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। आई इंडस बोलते हैं सिंधु को इंग्लिश में, ठीक है, या फिर एस एन टी भी याद रख सकते हैं, एस एन टी यानी कि सिंधु, नर्मदा और ताप्ती। ये क्या है, ये तीनों नदियाँ जो कि कहाँ पे जाके गिर-, गिरती हैं तो अरब सागर में मिलती है, ठीक है, अरब सागर में। लास्ट क्वेश्चन दिया गया कि हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी कौन सी है, ठीक है, हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी के बारे में पूछा जाए, जो पर्वत श्रेणी है वो कौन सी है, तो उसका सही उत्तर हिमाद्री हो जाएगा, ठीक है। जब चोटी पूछा जाएगा तब आपको माउंट एवरेस्ट बताना है, और श्रेणी पूछा जाएगा तो ऊंची श्रेणी अगर हम बात करें तो ऊंची श्रेणी कौन सा हो जाएगा, हिमाद्री हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा जो भी चीज़ें बताई गई होंगी। तो आज के लिए इतना ही, ठीक है। आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद।